नमस्कार दोस्तों, प्रीलिम्स बूस्टर प्रोग्राम के अंतर्गत आप सबका स्वागत है। मैं आपका NIRANKAR VERMA। और दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है, मेरा काम पसंद आता है, तो आप लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, अपने सुझाव दीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए, जिससे ज़्यादा लोगों को लाभ मिले और हम भी प्रोत्साहित होकर के आपके लिए अच्छे-अच्छे वीडियो बना करके लेके आएँ। तो आइए एक क्वेश्चन पर डिस्कशन करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और कह रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है, यानी सत्य है, करेक्ट आंसर की पहचान करनी है। और पहला कथन दिया है, वायुमंडल में उपस्थित गैसों के द्वारा प्रति इकाई क्षेत्र में लगने वाले भार को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। तो बेसिकली एटमॉस्फेरिक प्रेशर की डिफिनीशन की बात कर रहा है कि क्या होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब देखिए ध्यान से, अगर हम वायुमंडलीय दाब की बात करें तो देखिए, मान लो कि यह एक कोई एरिया है, मैंने एक प्रति इकाई क्षेत्र ले लिया, एक कोई एरिया पर्टिकुलर फिक्स कर लिया कि इतने एरिया में। अब इसमें हम देखेंगे कि जो गैसेस हैं, अब गैसेस बोलो या आप बोल सकते हो वायु, तो वायु क्या है? वायु गैसों का मिक्सर ही तो है, मिश्रण ही तो है। तो वायु के द्वारा इस प्रति इकाई क्षेत्र, मान लो ये एक्स इकाई क्षेत्र है, इस इकाई क्षेत्र में वायु का कितना वेट है, यानी कि भार कितना है, तो प्रति इकाई क्षेत्र में गैसों का भार जो होता है वही कहलाता है वायुमंडलीय दाब। यानी कि ये क्या है, वायु का भार, वेट की बात हो रही है। तो अगर हम इस स्टेटमेंट को देखें तो हम कह सकते हैं कि वायुमंडल में उपस्थित गैसों के द्वारा प्रति इकाई क्षेत्र में लगने वाले भार को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। तो यह कथन पूरी तरह से क्या है, सत्य है। वहीं पर दूसरा कथन दिया है, वायु दाब प्रवणता बल, यानी कि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की बात कर रहा है। वायु की दिशा एवं वायु की गति एवं वायु की दिशा को निर्धारित करता है। तो अब इसको समझिए कि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। इसकी उत्पत्ति जो होती है वो होता है वायु दाब में अंतर से।
उत्पन्न होता है। ये मतलब क्या है, अगर हम कहें कि किसी पर्टिकुलर एरिया में, मान लो एक एरिया हमने ये ले लिया और एक ये ले लिया, हमने कहा इस क्षेत्र में वायु का जो भार है वो अधिक है। मान लो इस पर हमने कहा कि 900 मिली बार यहाँ पर प्रेशर है, वायु का दाब है, और हमने कहा यहाँ पर 800 एमबी प्रेशर है। तो अब क्या है कि इस एरिया में वायु का दाब या भार अधिक है और इसमें क्या है, कम है। तो ऐसे में क्या होगा कि इन दोनों के बीच में एक फोर्स जनरेट हो जाएगा, उस फोर्स का नाम होगा प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, वायु दाब प्रवणता बल। यानी वायु दाब में अंतर के कारण उत्पन्न बल को हम वायु दाब प्रवणता बल कहते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, अगर हम कहें कि इधर उच्च दाब है यानी हाई प्रेशर है और इधर की ओर हमने कहा लो प्रेशर है, इन दोनों की तुलनात्मक अध्ययन में हम देखेंगे कि इसमें हाई प्रेशर है और यहाँ लो प्रेशर है। तब ऐसे में क्या होगा, वायु दाब प्रवणता बल इसमें आ गया और यह वायु दाब प्रवणता बल क्या करेगा, वायु को उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ फ्लो कर देगा। यानी वायु की दिशा क्या हो रही है, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर हो रही है। और इस वायु को ट्रांसपोर्ट करने वाला बल कौन सा है, तो आप कहेंगे वायु दाब प्रवणता बल है। वायु दाब प्रवणता बल कब उत्पन्न होगा, जब वायु दाब में अंतर होगा। अब ध्यान दीजिएगा, अगर ये वायु की दिशा इधर कर दिया उच्च से निम्न की तरफ, और मैं आपसे कहूं कि वायु दाब प्रवणता बल जो है, यानी कि वायु दाब प्रवणता बल से वायु की गति का, वायु की गति का समानुपातिक संबंध होता है, डायरेक्ट रिलेशन होता है। मतलब अगर वायु दाब प्रवणता बल बढ़ता है तो वायु की गति भी बढ़ेगी। जैसे मान लो अगर हम समझें कि यहाँ पर 1000 एमबी प्रेशर है एक एरिया में, और एक एरिया में हमने कहा 990 एमबी प्रेशर है, यानी कि इसके बीच में अगर वायु दाब प्रवणता बल देखें तो कितना है, आप कहेंगे 10 एमबी प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है। अगर हम इसको ए मान लें और इसको हम बी माने, देखो यहाँ पर हमने कहा एक ऐसा एरिया है जहाँ पर 1000 एमबी प्रेशर है और एक ऐसा है एरिया जहाँ पर 900 एमबी है। मतलब अब यहाँ पर प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स कितना हो गया, आप कहेंगे 100 एम बी पीजीएफ है। मतलब बी वाले में वायु दाब प्रवणता बल अधिक है, तो वायु दाब प्रवणता बल बढ़ गया, तो ऐसे में जो वायु की गति है, यानी जो गति है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यहाँ पर गति क्या होगी, कम होगी। तो इससे आपने क्या सीखा, दो चीज़ें सीखा। एक तो वायु की दिशा हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर होती है। कब होती है? जब हमने कहा वायुदाब में अंतर होगा तो वायुदाब प्रवणता बल उत्पन्न होगा और यही बल उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर वायु को लेकर के चलेगा। तो हम कह सकते हैं कि उच्च से निम्न की ओर वायु के चलने का कारण वायुदाब प्रवणता बल है। इसका मतलब वायुदाब प्रवणता बल वायु की दिशा को तय कर रहा है। और दूसरी चीज़ हमने कहा कि वायुदाब प्रवणता बल वायु की गति को तय करता है, मतलब अगर ये बढ़ेगा तो वायु की गति बढ़ेगी, अगर वायुदाब प्रवणता बल घटेगा तो हम कहेंगे वायु की गति भी घटेगी। तो इस आधार पर अगर इस कथन को हम देखें तो कह सकते हैं कि वायुदाब प्रवणता बल वायु की गति को तय करता है और दिशा को तय करता है, तो इसलिए यह कथन सही है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि केवल वायु दाब प्रवणता बल ही वायु की दिशा को तय नहीं करता है, बहुत सारे फैक्टर हैं, वो फैक्टर्स बाद में जानेंगे, लेकिन हाँ ये जरूर कह सकते हैं कि वायु दाब प्रवणता बल भी वायु की दिशा को तय करने वाला एक कारण है। इस आधार पर यह स्टेटमेंट सही है। अगला स्टेटमेंट है वायु दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के लंबवत कार्य करता है, वर्टिकली कार्य करता है। अब समझिए इस बात को कि क्या होता है समदाब रेखाएं। समदाब रेखाएं मतलब होता है कि समान दाब वाली रेखाएं। जैसे मान लो ये पृथ्वी है और ये जीरो डिग्री हमने खींच दिया, तो ऐसे सारी अक्षांश रेखाएं इस पर बनी हुई हैं। ध्यान दीजिए, तो वायु दाब जो होता है उसको नियंत्रित करने वाला एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है टेम्परेचर, लेकिन केवल टेम्परेचर नहीं करता है, ध्यान दीजिएगा। टेम्परेचर के अलावा भी बहुत सारे फैक्टर हैं, वो बाद में बात करेंगे। अभी मान के चलो कि तापमान कंट्रोल कर रहा है वायु दाब को, तो कहते हैं कि जहां पर तापमान अधिक होगा वहां पर प्रेशर क्या होगा, कम होगा। यानी तापमान और वायु दाब का इन्वर्स रिलेशन होता है, उल्टा संबंध होता है। ताप बढ़ेगा तो वायु दाब घटेगा। उसके पीछे कारण क्या है, जब हम पेटियों को देखेंगे तो वहां पर बात करेंगे। अब देखो ध्यान से, जीरो डिग्री से आप देखो अक्षांश पर यहाँ पर तापमान क्या होता है, बहुत अधिक होता है। इसी प्रकार से अगर हम ध्रुवों पर चले जाएं तो यहाँ पर तापमान क्या होता है, सबसे कम होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर चूंकि तापमान में कमी आती है, इसके कारण दाब में वृद्धि होगी। तो जैसे जैसे पोलर की ओर तरफ जाएंगे वैसे वैसे दाब बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए ये सारी अक्षांश रेखाएं हैं, सारी अक्षांश रेखाएं हैं। तो जैसे जैसे ध्रुवों की ओर जा रहे हैं तापमान घट रहा है, तो जो यहाँ पर प्रेशर होगा <clears throat> यहाँ पर कुछ और प्रेशर होगा, यहाँ पर कुछ और प्रेशर होगा, यहाँ पर कुछ और होगा। क्यों? क्योंकि तापमान जैसे जैसे घटेगा प्रेशर घटे, प्रेशर बढ़ेगा। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि जो समदाब रेखाएं होती हैं, समदाब रेखाएं, समान दाब वाली रेखाएं, वो कहीं ना कहीं से <coughs> कहीं ना कहीं से अक्षांश रेखाओं के समानांतर होती हैं। तो अब ध्यान दीजिए, वायु की दिशा क्या होती है? वायु की दिशा हमेशा होती है उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर। <coughs> मान लो दो रेखाएं, हमने कहा कि यह रेखा जो है ये 1000 एमबी की रेखा है, समदाब रेखा है। यहाँ पर हमने कहा 990 एमबी की रेखा है, ये समदाब रेखा है। इसी प्रकार से हमने कहा ये 960 एमबी है। ऐसे समदाब रेखाएं हैं। तो अब वायुदाब प्रवणता बल कैसे कार्य करेगा? वायु की दिशा यहाँ से यहाँ होगी, यहाँ वाली एयर इधर जाएगी, तो ये क्या है? P G F, P G F। यानी कि आप क्या देख रहे हो कि वायुदाब प्रवणता बल हमेशा समदाब रेखाओं के लंबवत कार्य करता है, वर्टिकली काम करता है। तो अगर मैं आपसे कहूँ, एक क्वेश्चन आ जाए कि हम वायु की दिशा को, बहुत ध्यान समझिएगा, वायु की दिशा को देख करके, जैसे मान लो हमने कहा कि वायु एक है ऐसे चल रही है, ये दिशा को देख करके हमें क्या-क्या जानकारी हो सकती है, तो हम कह सकते हैं कि वायु की दिशा को देख करके हमें ये पता चल सकता है कि इधर की ओर क्या है, हाई प्रेशर, इधर की ओर क्या है, low pressure. Pressure gradient force कैसे कार्य कर रहा है ये मालूम चलेगा। और ध्यान दीजिएगा कि ये समदाब रेखाओं के क्या हो जाएगा, समदाब रेखाओं के वर्टिकल हो जाएगा। ये कहीं ना कहीं से मान लो हमने कहा 1000 एमबी की बात, ये समदाब रेखा है और ये मान लो कि 900 की है, तो इसका मतलब समदाब रेखा के वर्टिकली कार्य करेगा वायुदाब प्रवणता बल। ठीक है, तो अब स्टेटमेंट को देखो ध्यान से, वायुदाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के लंबवत कार्य करता है, तो ये भी क्या है, सही है। फिर कह रहा है वायु की दिशा सदैव निम्न वायुदाब से, लो प्रेशर से हाई प्रेशर की ओर होती है, तो आप समझ चुके हैं कि नहीं, वायु की दिशा हमेशा हाई प्रेशर से यानी उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर होगी। तो इस आधार पर यह कथन क्या हो जाएगा, गलत। तो उपयुक्त में से देखा जाए तो पहला, दूसरा और तीसरा ये कथन सही है। इस आधार पर आपका उत्तर हो जाएगा C, one two three. Thank you.